हेलो फ्रेंड्स मेरी रुसोई में आपका स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं चटपटी मसालेदार भिंड़ी कड़ाई में मैंने दो चम्मज तेल ले लिया है सरसो का तेल लिया है थोड़ा सब तेल एक्स्ट्रा ही डालेंगे विंड़ी का मसाला बनाने लिए तेल दो चमज धनिया हाफ स्पून हल्डी हाफ स्पून लाल मिल्च दो चमज सौंप सौंप का टेस्ट बहुत अच्छा आता है थोड़ा ज्यादे ही डालेंगे आधी चमज कलॉंजी अब यहां मैने ली है रोअम बि इसको ऐसे साफ करके पील कर लिया है मैंने रोव आमबी ली है यह है यह हम दाल देंगे है कि अब इसमें डालेंगे नमक अब इसे दो-तीन मिनट के लिए कवर कर देंगे बीच-बीच में चलाते रहेंगे ताकि नीचे लगना जाए इसे हम बीच-बीच में ऐसे चलाते रहेंगे इसे बनने में पूरे तीन-चार मिनट तो लग जाएंगे और गैस की फ्लेम बिल्कुल सिम रखनी है नहीं तो भिंडी नीचे लग जाएगी तस बीच-बीच में ऐसे थोड़ा सा चला दो और पर कवर कर दो यह देखिए हमारी भिंडी बनकर कयार है बस अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला और तेज आच करके एक मिनट के लिए हम इसको भूल लेंगे तो यह थोड़ी करारी हो जाएगे रख्षी हमारी मसाले दार भिंडी बनकर तयार है अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज डू लाइक और सब्सक्राइब मैं चैनल थैंक यू